हेलो स्टूडेंट्स, मैं कुलदीप आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने स्टडी चैनल UPExam में। और हम कंटिन्यू कर रहे हैं अपने क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ को, जो कि आपके आने वाले exam SSC GD, army GD, UP RO ARO और UPSI के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। और ये टॉप ट्वेंटी जीके के क्वेश्चंस हैं, जिसमें आपके साइंस के और के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा हैं। तो चलते हैं बिना टाइम वेस्ट करते हुए अपने अगले क्वेश्चन पे। अगर आपने अगर पुराने वीडियोस को नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक में जाकर इन वीडियोस को देख सकते हैं। क्वेश्चन है कि चंद्रमा की सतह से एक चट्टान को पृथ्वी पर लाया जाता है तब, ऑप्शन है इसका द्रव्यमान बदल जाएगा, इसका भार तथा द्रव्यमान दोनों बदल जाएंगे, इसके भार तथा द्रव्यमान दोनों अपरिवर्तित रहेंगे, या इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं। अब इसमें जानने की बात यह है कि चंद्रमा पर जो गुरुत्वाकर्षण है वह पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का एक बटा छः हिस्सा होता है, एक बटा छः होता है। तो अगर पृथ्वी पर किसी वस्तु का भार, अ, एम जी हम डिनोट करते हैं तो चंद्रमा पर उसका भार क्या हो जाएगा, एम जी अपॉन सिक्स हो जाएगा। अर्थात पृथ्वी पर जो चंद्रमा की चट्टान का भार है वह छः गुना बढ़ जाएगा, परंतु उनका जो द्रव्यमान है वह सेम रहेगा। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान नहीं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि पायरोमीटर का प्रयोग करते हैं गहराई नापने में, आर्द्रता नापने में, तापक्रम नापने में, ऊंचाई नापने में। तो पायरोमीटर का जो हम प्रयोग करते हैं वह होता है तापक्रम नापने में। गहराई नापने के लिए यूज़ किया जाता है फैदोमीटर, याद रखिएगा फैदोमीटर है गहराई मापने के लिए, और आर्द्रता नापने के लिए होता है हाइग्रोमीटर, हाइग्रोमीटर होता है, और ऊंचाई नापने के लिए होता है सेक्सटेंट होता है, याद रखिएगा। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, तापक्रम नापने में। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। हल्के रंग के कपड़ों को गर्मी में वरीयता दी जाती है, कारण क्या है कि हल्के रंग ऊष्मा को कम अवशोषित करते हैं। नीचे दिए गए कोड का सही उत्तर चुनिए कि ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। तो जी हाँ, ये सही है, हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि लोहे में जंग को रोकने के लिए उपयोग किया जाता है जिंक, मैग्नीशियम, क्लोरीन और तांबा। तो देखते हैं कि लोहे में जंग लगती क्यों है। जब आर्द्रता और जो वायु के संपर्क में आने से जो लोहा होता है उसके ऊपर एक रेड कलर की, लाल कलर की परत जम जाती है, जिसे हम क्या जंग कहते हैं। तो इसे रोकने के लिए क्या करते हैं कि इसके ऊपर जस्ते की परत चढ़ाई जाती है, जस्ते की परत चढ़ाई जाती है, और जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे हम कहते हैं गैल्वेनाइजेशन, गैल्वेनाइजेशन कहते हैं।
जिससे क्या होता है कि लोहे का जो संपर्क होता है वह ऑक्सीजन से नहीं हो पाता है और उसमें जंग नहीं लगती है। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा? हमारा ऑप्शन ए हो जाएगा जिंक। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि टेफ्लॉन क्या है? फ्लोरोक्ला फ्लोरोकार्बन, हाइड्रोकार्बन, रोगाणुनाशक, कीटनाशक। तो देखिए टेफ्लॉन होता क्या है? टेफ्लॉन एक फ्लोरोकार्बन होता है। तो जो एथिलीन के चारों ओर हाइड्रोजन परमाणुओं को फ्लोरीन द्वारा प्रतिस्थापित करने पर टेफ्लॉन जो टे, टेट्राफ्लोरोएथिलीन बनता है। आखिर इसका यूज़ क्या होता है कि ये जलता नहीं है। तो जो हमारे नॉन स्टिक बर्तन होते हैं, जो नॉन स्टिक हमारे बर्तन होते हैं वो इसी से बनाए जाते हैं टेफ्लॉन से। आजकल आप देखते होंगे मार्केट में बहुत आते हैं कि non stick pan, non stick कढ़ाई, ये वही चीज़ है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि कीटों यानी इंसेक्ट्स के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? इक्थियोलॉजी, एंटोमोलॉजी, पेरिसिटोलॉजी, मेलकोलॉजी। तो यह है हमारा एंटोमोलॉजी, ऐसे लिखते हैं इंग्लिश में, एंटोमोलॉजी कहते हैं, कीटों के अध्ययन को कहा जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि निम्न में से कौन सी वास्तविक रूप से मछली है? इस क्वेश्चन को ध्यान से देखना आप लोग। निम्न में से कौन सी वास्तविक रूप से मछली है? Star fish, jelly fish, dog fish, समुद्री घोड़ा। तो ये हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी, समुद्री घोड़ा, यानी जिसे हम सी हॉर्स बोलते हैं। ये हमारा वास्तविक रूप से मछली की प्रजाति के अंतर्गत आने वाला एक समुद्री जीव है, जबकि जो स्टार फिश है, जेली फिश है, डॉग फिश है, crayfish, cattle fish, silver fish, ये जो फिशेस होती हैं ये हमारी फॉल्स फिशेस हैं, यानी ये फिश नहीं है, इन्हें हम कहते हैं फॉल्स फिशेस। ये सभी मत्स्य वर्ग के अंतर्गत नहीं आती हैं, लेकिन समुद्री जीव हैं। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि खुला रक्त परिसंचरण पाया जाता है केचुआ, सरीसृप, कॉकरोच और टोड। तो ये हमारा है ऑप्शन सी, कॉकरोच में पाया जाता है। इसे हम लाकुनर प्रकार का परिसंचरण भी बोलते हैं, लाकुनर। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? ये आप सबको पता होगा, फटाफट आंसर बताएं। यकृत, हृदय, अस्थिमज्जा और गुर्दा। ये होता है अस्थिमज्जा, यानी इसे हम क्या कहते हैं? बोन मैरो कहते हैं। ठीक है, और इसमें क्या होता है, ये लाल क्यों होता है? हीमोग्लोबिन के कारण यह लाल होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि मस्तिष्क का कौन सा भाग शरीर के आसन और संतुलन को बनाए रखता है? अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क या रीढ़ की हड्डी। तो ये हमारा है ऑप्शन सी, पश्च मस्तिष्क। इसमें क्या होता है? इसमें होता है सेरिबेलम। तो सेरिबेलम होता है ये शरीर का संतुलन बनाए रखता है और जो ऐच्छिक पेशियों के संकुचन पर जो है वो नियंत्रण करता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि मानव भ्रूण का हृदय कब स्पंदन करने लगता है? अपने परिवर्धन के प्रथम सप्ताह में, अपने परिवर्धन के तृतीय सप्ताह में, अपने परिवर्धन के चतुर्थ सप्ताह में, अपने परिवर्धन के छठे सप्ताह में। तो ये हमारा ऑप्शन सी अपने परिवर्धन के चतुर्थ सप्ताह में होने लगता है। चौथे सप्ताह में क्या होता है, यानी कि जो पहले महीने का जो अंत, जो अंत में क्या होता है कि हृदय हृदय होता है और आंखें आना शुरू हो जाती हैं, आंखों का विकास होता है और पैरों के जो चिन्ह हैं वह बनने लगते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि सेल्सियस स्केल पर मानव शरीर का सामान्य तापमान होगा इकतीस डिग्री सेल्सियस, 98.4 डिग्री, 36.9, 31.5। तो ये हमारा हो जाएगा 36.9 डिग्री सेल्सियस। फ़ॉरेनहाइट पर कितना होगा फटाफट बताइए। फ़ॉरेनहाइट पे होगा 98.6 फ़ॉरेनहाइट। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? एड्रिनल, थायराइड, अग्न्याशय, पिट्यूटरी। तो ये हमारा है option D pituitary. Pituitary gland जो होती है यह सबसे छोटी ग्रंथि होती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि केप कैनावरेल जिस स्थल से अंतरिक्ष यान यानी स्पेस शटल छोड़े जाते हैं किस तट पर अवस्थित है? तो फटाफट बताइए, ये है फ्लोरिडा। केप कैनावेरल जो है यूएसए के जहाँ पे यूएसए के अंतरिक्ष यान जो है छोड़े जाते हैं और यह है फ्लोरिडा के तट पर स्थित है। और यह फ्लोरिडा किस लिए भी फेमस है? यह नारंगी उत्पादन के लिए भी बहुत फेमस है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि डीएनए में मौजूद शर्करा होती है ग्लूकोज, फ्रक्टोज, डीऑक्सीराइबोज या राइबोज। तो ये हमारा हो जाएगा ऑप्शन सी डीऑक्सीराइबोज होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? मॉडम एक सॉफ्टवेयर होता है, मॉडम वोल्टेज का स्थायीकरण करता है, मॉडम प्रचालन तंत्र होता है, मॉडम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में तथा डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदलता है। तो जी हाँ, हमारा ऑप्शन डी सही है। क्या करता है, जब हम इंटरनेट को, जब हम टेलीफोन लाइन के माध्यम से कनेक्ट करते हैं तो मॉडम की हमें ज़रूरत पड़ती है और कंप्यूटर में जो ब्राउज़र चल रहा होता है इनके बीच में फिर लिंक होता है और टेलीफोन लाइन पर एनालॉग सिग्नल भेजा जाता है, ठीक है, और जो कंप्यूटर होता है वो डिजिटल सिग्नल देता है। तो इस तरह से एनालॉग को डिजिटल में और डिजिटल को एनालॉग में बदलता है मॉडम। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि एक एमबी मेमोरी है एक हज़ार चौबीस किलोबाइट, दो की पावर टू की पावर टेन बाइट, एक हज़ार चौबीस किलो बिट्स, एक हज़ार किलोबाइट। तो क्या होगा, एक हज़ार चौबीस किलोबाइट। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि सैंधव मुद्राओं का सर्वाधिक प्रचलित अभिप्राय निम्नलिखित में से कौन है? गज, गैंडा, वृषभ, एक श्रृंगी पशु। तो सैंधव मुद्रा का जो सबसे प्रचलित अभिप्राय था वो था एक सींग वाला पशु, यानी एक श्रृंगी पशु था। जबकि अगर उस टाइम की धार्मिक पवित्रता की दृष्टि से देखें तो कुबड़ वाला बैल सबसे महत्वपूर्ण था। और मोहनजोदड़ो से मिली एक मुद्रा पे पशुपति शिव की आकृति के साथ हाथी, बाघ, गैंडा और भैंसा भी दिखाए गए थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे कि निम्न में से कौन सा स्थल घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है? ऑप्शन देखते हैं क्या क्या है। आलमगीरपुर, लोथल, मोहनजोदड़ो और बनावली। तो मोहनजोदड़ो तो हो नहीं सकता, आप क्लियर हैं। तो क्या हो जाएगा हमारा? ये हो जाएगा बनावली। बनावली जो हड़प्पन संस्कृति का जो पूरा स्थल है वो हरियाणा के कहाँ पे है? हरियाणा के हिसार जिले में घग्गर और उसकी सहायक नदियों की घाटी में स्थित है। और इसकी खोज कब हुई थी? इसकी खोज हुई थी 1973 में खोज हुई थी बनावल की। और इसकी खोज किसने की थी? ये की थी R S Bisht, R S Bisht ने किया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे और अपने आखिरी क्वेश्चन पे कि निम्नलिखित में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो ये हमारा है ऑप्शन बी सामवेद। देखियो सामवेद में क्या है कि 1875 जो हैं वो ऋचाएं हैं। सामवेद में 1875 ऋचाएं हैं, जिनमें 78 जो हैं वह केवल नई हैं, 78 ही केवल नई हैं, बाकी सारी जो ऋचाएं हैं वो ऋग्वेद से ही ली गई हैं। इसलिए कहा जाता है कि यह ऋग्वेद पर ही आधारित है सामवेद। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले, अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.